लड़का लड़की से, सुनो, सफेद सलवार पर पीले कलर की कुर्ती ना पहना करो। लड़की, क्यों? लड़का, कल दोस्त कह रहे थे, देख तेरी कड़ी चावल आ गई। बंटी, पापा अपना सरनेम तो बाघ है, तो भी आप मम्मी से इतना क्यों डरते हो?
有人，
पापा, बेटा तेरी मम्मी के मायके का सरनेम बाघ मारे जो है। एक साहब बता रहे थे कि वे पिछले पैंतीस सालों से गीता के उपदेश नियमित रूप से सुनते आ रहे हैं और उसी के मुताबिक जीवन जीते हैं। मेरा मन उनके प्रति सम्मान से भर गया। फिर बगल में बैठा एक आदमी मेरे कान में बोला, गीता इनकी पत्नी का नाम है। आंटी, बेटी तुम वही हो ना जो फ्रॉक से नाक पोंछती थी? लड़की, नहीं आंटी, मैं वो हूँ जिससे आप पड़ोस वाले अंकल को लव लेटर भिजवाती थी। दोस्तों, भारत ही एक ऐसा देश है जहां अखियों से गोली, नैनों से बाण और तमंचे पे डिस्को होता है। बाकी देश तो इसी खोज में रहते हैं, ऐसा हो कैसे सकता है। ट्रेन में नई नई शादी वाला एक कपल बैठा था। लड़की के हाथों में से खून निकलता देख लड़के ने तुरंत हाथ पर लगा खून चूसा, फूंक मारी, फिर उस पर बैंडेज चिपकाया। तब लड़की ने मुस्कुराते हुए कहा, जानू मैंने तो मच्छर मारा था। पत्नी ऊंचे स्टूल पर चढ़कर सफाई करते हुए जोर जोर से गाना गा रही थी, अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम। पति पीछे से बोला, अगर तुम गिर जाओ दूसरी ढूंढ लेंगे हम। पति की पीठ पर झाड़ू के निशान हफ्ते भर से हैं। एक बार आंख और दिल में लड़ाई हो गई। दिल बोला आंख से, देखते तुम हो और दर्द मुझे होता है। आंख बोली दिल से, दिल तुम लगाते हो और रोती मैं हूँ। इतने में गाल बोला, चुप रहो तुम दोनों, तुम्हारे चक्कर में थप्पड़ मुझे खाना पड़ता है। वाईफाई का दायरा सीमित होता है, लेकिन वाइफ का दायरा असीमित होता है। हस्बैंड कितना भी दूर क्यों ना हो, वो रहता उसके कवरेज क्षेत्र में ही है।
सुहाग रात के दिन पति दरवाजा बंद करके अपनी पत्नी के करीब गया। उसका घूंघट उठाकर बोला, आज से हम पति पत्नी हैं। घर के सभी बड़े बुजुर्गों को सम्मान देना, उनका आशीर्वाद पाना, छोटों को प्यार देना, सभी के साथ अच्छा बर्ताव करना, सुबह शाम भगवान की पूजा पाठ करना, घर में किसी को भी कभी कोई अपशब्द मत बोलना। तभी पत्नी उठी और दरवाजा खोलकर चिल्लाई, सब अंदर आ जाओ, सत्संग चल रहा है।